टोटल पांच पॉइंट्स हैं इसके बाद किसी के भी मन में एक भी डाउट नहीं बच सकता कि कवर बक्वास है या महामारी दोस्तों एकदम ध्यान से सुनना है और सब को बताना है क्योंकि यह लडाई सही जानकारी की लडाई है और जिस दिन समझ लेना कि जिस दिन आप कम से कम दो लोगों को पूरी तरह समझा पाओगे कि कवर एक बक्वास है एक अववा है एक जूट है आप उस दिन जीत जाओगे पहला पॉइंट जर्मिनी में लॉगडाउन के खिलाफ प्रोटेस्ट की वीडियोज देखे अगस 2020 यह वीडियोज आपको कभी भी न्यूज चानल पर नहीं दिखाए जाएगी क्योंकि न्यूज चानल को हाई कमांड से ओर्डर्स होते हैं उन्हें पता है कि अगर आप लोगों ने देख लिए प्रोटेस्ट टीवी पे तो आपको कवर की सच्चाई पर चल जाएगी और डर खतम हो जाएगा और डर खतम तो वैक्स कोई भी नहीं लगाएगा तो फिर उनकी कमाई कहां से होगी करीब 20,000 से ज्यादा लोग है इस प्रोटेस्ट में आप इंटरनेट पर जाके देख सकते हैं पूरी डीटेल्स और वीडियोस अगर आपको लग रहा है हम जूड बोल रहे हैं मीडिया पूरी कोशिश कर रहा है ये प्रोटेस्ट छुपाने की आप देखें और खुद सोचिए कि क्या ये सब लोग बेफकुफ हैं या फिर क्या ये लोग मर गये होंगे कवर से और तो और दोस्तों कहा जा रहा है कि अगस्त मन्त के एंडिंग में करीब 16 लाख लोग प्रोटेस्ट करेंगे जौर्मिनी में 16,000 नहीं कहा मैंने 16 लाख कहा है सोचो इतनी बड़ी प्रोटेस्ट इतनी बड़ी तो जब कोई देश आजाद होता है तब भी नहीं होती और आप लोगों को भनक भी नहीं है इन प्रोटेस्ट की जरा सोचो ऐसा क्यों सोचो सोचो क्योंकि मीडिया बिकी हुई है और आपको डरा के रखना चाहती है ये जूट फैला कर आपको वहम है कि आपके टीवी के रिमोट से आप अपनी इच्छा से कुछ भी देख सकते हैं आप सिर्व वो देखेंगे जो सरकार चाहेगी और ये हमेशा से हो रहा है दूसरा पॉइंट जिन जिन लोगों को लगता है कवर एक महामारी है उनके लिए खास तोफा लाएं हैं हम होश उड़ जाएंगे आपके ये देख कर धान से सुनियेगा इसके बाद हम हिंदी में भी बताएंगे जी हां दोस्तों बात यह है कि एक लड़की के बाइक अक्सिदेंट से डेथ हुई थी और डॉक्टर ने घोशित कर दिया कि डेथ हुई है कवर से यानि कि बाइक डेथ इस इकुल टू कवर डेथ क्यूंकि जो भी मौते हो रही हैं उसकी वज़ा कवर बता दी जा रही है और यह संभा हुआ है मेडिकल सर्टिफिकेट और काॉज ऑफ डेथ म्सीडी को चेंज करके जिसे हम सब डेथ सर्टिफिकेट बोलते हैं तो अब देखते हैं कि डॉक्टर ने क्या जबाब दिया इसका तो डॉक्तर ने कहा कि हम चेक कर रहे हैं कि इशू क्या है और जादा फर्ट थोड़ी पढ़ता है एक डेथ का रीजन गलत लिखने से और ये भी तो हो सकता है कि कवर के वज़े से उसका बाइक एक्सिडेंट हुआ हूँ वा डॉक्टर साव वा कमाल कर दिया मतलब हद से जादा हद है ये लोग दोस्तों महीनों से कर रहे हैं और हमारे देश के लोगो को पता ही नहीं है कि हाकीकत क्या है और आखिर में दॉक्टर ने कहा कि मुझे निश्कर्ष नहीं पता जी थिल्जट है इसरा पांट सुनी तेसरा पांट तियां से सुनी अपका दिमाग घूम जाएगा तो सब्सक्राइब चारत कि अधिया तो सब्सक्राइब दियाद से रहे हैं ये अन इडि़िए चारफ नहीं पता एक काई इस लड़के ने डॉक्टर से पूछा है कि अगर हमें मार्च में कवर था और हम पूरी तरह सही हो गए और फिर तीन महिने बाद किसी और कारण से मर गए तो क्या डेथ कवर की मानली जाएगी जवाब मिला जी हा इन फैक इसी वीडियो में आगे इसी डॉक्टर ने कहा कि ए उसके बाद अगले साल भी अगर डेथ हुई तभी भी माना ये जाएगा कि डेथ हुई है कवर से सुनी आप In the way that they're currently reporting this So you mean if someone had COVID-19 now recovers and then dies of something completely unrelated next year that would still be recorded as a in the current system Yeah and that's why we're saying it looks like you can never recover under the current system because you could die of influenza for instance in January next year but because he had a positive you'd still appear in the figures now that creates a real problem for us as epidemiologists चौथा पॉइंट ये सबसे भयानक पॉइंट है बहुत सारे ऐसे टेस्टिंग लाब्स हैं जहां अगर सौ लोग टेस्ट करवाने जा रहे हैं तो वो लाब्स अपने रिजिस्टर में लिख रहे हैं कि सौ के सौ को कवर था यानि 100% पॉजिटिव रिजल्स मतलब अगर आपको 100% पॉजिटिव रिजल्स चाहिए कि आपको कवर है तो आपको बस एक काम करना है आपको इस लाब में जा के अपना टेस्ट कराना है जी हां जो भी ओन लाब्स में टेस्टिंग कराने जा रहा है वो लाब्स गवर्मेंट की वेबसाइट पर अपडेट अब सवाल पूछने पर जादता लाब्स ने मना कर दिया जवाब देने से बस एक लाब ने जवाब दिया कि रिज़ोंर्ट सो परसन्ट नहीं है गलती से लिख दिया हम में असली इसल्ट्ट को 9.4 परसन्ट है यानि सौ में से सिफ नौ लोगों को कवर है हद है हद गावर्मेंट वेबसाट पर लिखा हुआ है कि सब को कवर हुआ लेकिन सीथा नाइनटी वन परसन्ट को घपला पड़ते हैं क्योंकि हमारे देश की मीडिया कितनी हिम्मत कहां कि ऐसे लाप्स जाकर जांच परताल करें पांचवा पॉइंट ऐसे हजारों वीडियो रोज जिलीट हो रही हैं वर्ल्ड हरस्मेंट और्गिनाइजिशन के कहने पर लेकिन फिर भी अभी भी हजारों वीडियो से बादे समझ आएगी